नमस्कार दोस्तों, वो गालिब अक्सर कहा करते थे, क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, क्यों जमी पर बैठकर आसमान देखता है, खोल दे अपने पंख ये जमाना है, ये सिर्फ उड़ान देखता है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और बच्चों, जैसा कि हमने एंशिएंट इंडिया की जो सीरीज शुरू कर रखी है वो आज उसी के रिगार्डिंग है ना। मैं आपको, मैंने जैसा कि कल आपसे वादा किया था, आज मैं मगध साम्राज्य करवाऊंगा। कौन सा साम्राज्य शुरू करूंगा आज? मगध साम्राज्य शुरू करूंगा। पहले भी कोई भी साम्राज्य शुरू करने से पहले बच्चों आपको उसका इतिहास पता होना चाहिए। जैसे मैंने आपको ना सोलह महाजनपद करवाए थे और उन सोलह महाजनपदों में बच्चों आपको अगर याद होगा तो मैंने करवाया था कि इन सोलह महाजनपदों में जो सबसे शक्तिशाली महाजनपद था, सबसे शक्तिशाली महाजनपद था वो कौन सा महाजनपद था बच्चों? मगध महाजनपद होता था। और इसकी राजधानी भी मैंने आपको करवाई थी बच्चों, क्या होती थी इसकी राजधानी? राजगृह इसकी क्या होती थी? राजधानी होती थी। और मैंने बताया था कि एक राजा होता था जिसका नाम होता था बच्चों चंद्रगुप्त मौर्य होता था। और इसने कितने महाजनपदों को जीता था? आठ महाजनपदों को जीता था। कितने महाजनपदों को जीता था? आठ महाजनपदों को जीता था। इसी का पोता होता था बच्चों सम्राट अशोक होता था। और उसने कितने महाजनपदों को जीता था? सोलह महाजनपदों को जीता था। इसी के कारण मगध महाजनपद सबसे शक्तिशाली महाजनपद हुआ करता था। यहां से क्वेश्चन बच्चों आना लाजमी रहेगा। और कहते हैं बच्चों कोई भी अगर ना साम्राज्य अगर शक्तिशाली है ना, उसके पीछे है ना क्या होते हैं? आर्थिक कारण होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? राजनीतिक कारण होते हैं और कुछ है ना भौगोलिक कारण होते हैं। अगर बच्चों ये तीनों परिस्थितियां आपने समझ ली ना तो कोई दिक्कत ही आपको नहीं आएगी। मगध साम्राज्य आप इजीली कर पाओगे। क्यों शक्तिशाली था? आर्थिक स्थिति क्या थी बच्चों? यहाँ का एरिया क्या था? उपजाऊ था। क्या था बच्चों? ये गंगा सोन ये नदी है ना उसके मुहाने पर था तो मगध, इसका उपजाऊ एरिया कैसा था? उपजाऊ था। उपजाऊ था तो बच्चों ये क्या करते थे, जब खेती करते थे ना तो अधिशेष बच जाता था। अधिशेष वो होता है बच्चों जितना हम है ना खाने के रूप में प्रयोग कर ले साल के लिए वो रख ले, बाकी जो बच जाए उसका व्यापार करते, उसे अधिशेष कहा जाता था। जब अधिशेष बचता था तो ये लोग व्यापार करते थे और व्यापार करते थे तो पैसा आता। तो ये आर्थिक रूप से क्या थे बच्चों? बहुत ज्यादा समृद्ध थे, इसीलिए ना मगध महाजनपद क्या बना, सबसे शक्तिशाली। और राजनीतिक कारण क्या है बच्चों इसमें ना, ऐसे ऐसे राजा आए, जैसे मैं बताऊंगा हर्यक वंश आएगा, ठीक है, हर्यक वंश आएगा बच्चों, इसमें सिसुनाग वंश आएगा, और इसी में बच्चों नंद वंश आएगा, और इसी में मौर्य वंश आएगा। कई बार ना ये आता है क्रम से लगाओ तो सबसे पहले हर्यक वंश आएगा, सिसुनाग वंश आएगा, नंद वंश आएगा, मौर्य वंश आएगा। तो इनके राजा बच्चों बड़े शक्तिशाली थे। हर्यक वंश का आप राजा पढ़ोगे बच्चों, बिंबिसार इसका संस्थापक बड़ा शक्तिशाली राजा होता था। उसका बेटा अजात शत्रु कुणिक वो भी शक्तिशाली होता था, उसका बेटा उदयन भी शक्तिशाली होता था। शिशुनाग है ना खुद शक्तिशाली होता था, इसका बेटा कालाशोक शक्तिशाली होता था। नंद वंश का राजा महापद्मानंद और धनानंद दोनों शक्तिशाली होते थे, और चंद्रगुप्त मौर्य शक्तिशाली था, बिंदुसार और सम्राट अशोक शक्तिशाली थे। तो ये राजा अगर बच्चों जहां का शक्तिशाली होगा ना, वो साम्राज्य अपने आप शक्तिशाली हो जाएगा। अब बच्चों एक बार भौगोलिक कारण आया था कि क्या भौगोलिक कारण था जिसके कारण ये शक्तिशाली था। तो बच्चों जो पाटलिपुत्र था ना, वो गंगा, गंडक और सोन के मुहाने पर बसा था। गंगा, गंडक और सोन नदी के मुहाने पर क्या बसा था बच्चों आपका पाटलिपुत्र था जो बसा था, जो मगध की बाद में राजधानी बना था। तो ये ना जल दुर्ग से घिरा हुआ था। कि किससे घिरा हुआ था? जल से घिरा हुआ था। तो कोई भी बच्चों यहाँ पर आक्रमण करने की सोचता भी नहीं था। तो इन पर तो आक्रमण नहीं कर सकता कोई, लेकिन ये तो आक्रमण कर सकते थे ना, ये यही शक्तिशाली था। दूसरा भौगोलिक कारण बच्चों, इस मगध की राजधानी मैंने बताई थी स्टार्टिंग में राजगृह होती थी, यह किससे घिरी होती थी? पहाड़ियों से घिरी होती थी। और पहाड़ियों पर बच्चों ऊपर जाकर अगर कोई सैनिक है ना, नीचे से ऊपर जाएंगे, ऊपर वाले को पता चल जाएगा तो ऊपर वाला बिना हथियारों के पत्थरों से उसको मार देगा। तो बच्चों यही कारण था मगध पर ना कोई आक्रमण करने की सोचता नहीं था, तो इन पर नहीं सोचता था, तो ये सोचने लगे और उसको जीतने लगे। तो ये कई भौगोलिक कारण थे। और क्या था बच्चों, मगध के आसपास एरिया में क्या था, घने जंगल थे, उनसे बच्चों कीमती लकड़ी प्राप्त की जाती थी। और दूसरा बच्चों हाथी प्राप्त किए जाते थे। और हाथी से याद आया बच्चों, एक बड़ा विवाद है, बड़ी शर्मसार करने वाली घटना हमारे सामने आई है जिसने मानवता को हिलाकर रख दिया। एक केरल में बच्चों एक गर्भवती हथनी को ना किसी, मतलब मैं इंसान तो कहूंगा ही नहीं, इंसान कहना तो गलत है, और बच्चों उसने ना उसको ना अनानास में ना कुछ विस्फोटक पदार्थ खिला दिए, जिसके कारण ना उस हथनी की ना जबड़े और मुंह में जल गया और बेचारी पानी में दो दिन रही और वो मर गई, और वो उसका बच्चा भी बच्चों मर गया। कितनी इंसान कहते ही बच्चों हमें शर्म आती है। और ये तो बच्चों मतलब इससे तो अच्छा कोरोना है। कोरोना क्यों अच्छा है? कोरोना जानवरों को तो हानियां नहीं पहुंचाता बच्चों, और हम जानवरों को हानियां पहुंचाते हैं। कितनी शर्मसार वो बात है कि जानवर ने ना मतलब इंसान पर विश्वास किया और वो सामने वाला इंसान था ही नहीं। तो बच्चों ऐसी घटना नहीं बड़ी निंदनीय होती है, अंदर से ना बच्चों झंकझोर कर रख देती है। तो ये बच्चों अब दोबारा टॉपिक पे आते हैं कि यहाँ पर जंगल ज्यादा थे तो जंगलों से बच्चों क्या प्राप्त होने लगे, हाथी प्राप्त होने लगे और हाथियों से ये युद्ध लड़ने लग गए थे। तो और राजा घोड़ों से लड़ते थे तो ये बाजे राजा हाथी से जाते तो घोड़ों को तो नीचे रौंद कर रख देते थे हाथी, और वो अथनी भी चाहती थी ना बच्चों पूरे गांव को रौंद कर रख सकती थी, लेकिन ना उसने अपना ना मतलब जो इंसान को इंसानियत दिखानी थी वो जानवर ने, अथनी ने इंसानियत दिखाई, किसी को कुछ नहीं कहा, पानी में जाकर मर गई। तो बच्चों ये शर्मसार करने वाली घटना है। तो और ये ना अब हाथी का ना ये प्रयोग किसके लिए करने लगे लड़ाई, इसलिए ये क्या था मगध ये महाजनपद शक्तिशाली था। एक शक्तिशाली होने का ना सबसे बड़ा कारण बच्चों यहाँ से और हमें नजर आता है, वो शक्तिशाली कारण क्या रहेगा कि छोटा नागपुर का जो एरिया है ना वो मगध के हिस्से में आता था और यहाँ से ना भारी मात्रा में क्या प्राप्त किया गया बच्चों, लोहा। और इस लोहे से ना क्या बनाए गए हथियार या नए नए क्या बनाए गए बच्चों, औजार बनाए गए। और यही वो कारण था इन हथियारों और औजारों से ना आसानी से क्या होने लगे थे बच्चों, ये मतलब इनके पास सक्षम हथियार होते थे, दूसरों के पास नहीं थे, तो ये आसानी से युद्ध जीत सकते थे। यही वो कारण था कि मगध महाजनपद सबसे ज्यादा शक्तिशाली था। अब बच्चों एक एक राजा के बारे में पढ़ेंगे। अगर ये तीनों स्थिति है ना, आर्थिक, राजनीतिक, भौगोलिक कारण क्लियर हो गए ना, तो मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब हम बच्चों पढ़ते हैं, सबसे पहले हर्यक वंश आया था। हाँ वैसे कहा जाता है बच्चों मगध का ना संस्थापक है ना बृहद्रथ को कहा जाता है। एक बार वनडे एग्जाम में आया था मगध का संस्थापक किसको कहा जाता है, बृहद्रथ को कहा जाता है। और बच्चों गनीमत ये है मगध साम्राज्य का संस्थापक भी बृहद्रथ था और इसका अंतिम राजा भी बृहद्रथ होगा, और उसको मार करना जो मतलब पुष्यमित्र शुंग है ना आगे शुंग वंश की स्थापना करेगा। तो सबसे पहले आया था बच्चों हर्यक वंश। अगर व्यवस्थित रूप से पहला वंश देखे तो कौन सा आया था, हर्यक वंश आया था। और हर्यक वंश का संस्थापक कौन होता था बच्चों, बिंबिसार होता था। कौन होता था बच्चों, बिंबिसार होता था। यहाँ से क्वेश्चन पक्का आता है कि और इसके पिता का नाम बच्चों भाटिय, भाटिय बताया जाता है कि इसके पिता का नाम क्या होता था, भाटिय है ना, बिंबिसार के पिता का नाम होता था। और बच्चों बिंबिसार ऐसा राजा होता था, इसकी राजधानी पूछे तो कौन सी होती थी बच्चों, राजगृह होती थी। और बिंबिसार अगर आए ना बच्चों किस धर्म को मानने वाला था, तो बिंबिसार है ना बौद्ध धर्म को मानने वाला था। और एक बार है ना इसके राजवेद के बारे में, फिजिशियन के बारे में पूछा जाता है, इसका जो राजवेद था वो कौन था बच्चों, जीवक था। और जीवक को ना एक बार महात्मा बुद्ध बीमार हो जाते हैं तो उनकी सेवा के लिए इन्होंने जीवक भेजा था। एक अवंती के राजा थे जिनका नाम था बच्चों राजा प्रद्योत। क्या नाम होता था? राजा प्रद्योत को पांडुरोग, जिसे आज आप पीलिया बोलते हो, पीलिया हो गया था, तो भी इसने अवंती के राजा प्रद्योत के मतलब पांडुरोग में जीवक को भेजा था। तो ये एक अच्छा राजा था। और ये भी आता है बच्चों बिंबिसार ने ना वैवाहिक संबंधों द्वारा, ये लड़ाइयाँ पसंद नहीं करता था, वैवाहिक संबंधों द्वारा है ना ये क्या करता था बच्चों, वैवाहिक संबंधों द्वारा है ना साम्राज्य विस्तार करता था। और इतिहासकार कहते हैं बच्चों बिंबिसार की ना 500 पत्नियां होती थी। आप सोच के आइडिया लगा लो बच्चों, बिंबिसार की 500 पत्नियां होती थी, तो किस टाइप का ये राजा रहा होगा। तो बच्चों मतलब एक पत्नी के पास है ना एक दिन भी साल में नहीं रह पाता था, तो ऐसा राजा होता था हमारा बिंबिसार। यहां से क्वेश्चन आते हैं। और बच्चों एक बार क्वेश्चन आया था सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला, इसने ना कौशल नरेश की राजकुमारी महाकौशला से शादी की थी। कौशल की राजकुमारी, कौशल की राजकुमारी किससे शादी की थी? महाकौशला से शादी कर ली थी। और जो पंजाब की राजकुमारी होती थी, पंजाब का हमारा एरिया था शेपा, उससे शादी कर ली थी। और वैशाली की जो राजकुमारी थी चेलना, उससे क्या कर ली थी? शादी कर ली थी। तो कौशल महाजनपद और बज्जी, जिसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया था लोकतंत्र आया था, तो ये तीनों से इन्होंने क्या कर ली थी बच्चों? शादी कर ली थी। तो ये क्वेश्चन आता है, इन्होंने वैवाहिक संबंधों द्वारा स्थापित किए थे संबंध। एक बार ये क्वेश्चन बच्चों यहाँ से पूछा जाने वाला सबसे ज्यादा क्वेश्चन बना था कि क्वेश्चन यही बना था कि बच्चों कि ये किस धर्म को मानने वाले राजा थे, तो ये बौद्ध धर्म को मानने वाले राजा थे, ठीक है। और कहते हैं बच्चों 544 ईसा पूर्व, ये डेट याद नहीं करनी, इनसे क्वेश्चन नहीं आता। कई इतिहासकार इनका कार्यकाल 544 से 493 ईसा पूर्व बताते हैं, कई 492 ईसा पूर्व इनका शासनकाल बताते हैं। यहाँ से बच्चों एंशियंट टाइम के शासनकाल से बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, इस राजा से ही क्वेश्चन आएगा। अब बच्चों बिंबिसार का ना बेटा होता था जिसका नाम होता था अजातशत्रु। क्या होता था बच्चों?
अजात शत्रु होता था। और अजात शत्रु ने ना अपने पिता को क्या कर दिया था, मार कर राजा बना था। कहते हैं बच्चों कुछ इतिहासकार तो चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व, कई चार सौ बानवे ईसा पूर्व राजा कौन बना था बच्चों? आजाद, आजाद शत्रु राजा बना था। इसीलिए इस वंश को ना बच्चों पितृ हंता वंश या पितृ हत्यारा वंश भी कहा जाता है। इस वंश को क्या कहा जाता है बच्चों? पितृहंता वंश या पितृ हत्यारा वंश कहा जाता है, क्योंकि बच्चों आजाद बिंबिसार को मारकर अजात शत्रु राजा बनेगा और अजात शत्रु को मारकर इसका बेटा उदयन क्या बनेगा? राजा बनेगा। तो बच्चों अजात शत्रु राजा बना और अजात शत्रु का उपनाम पूछा जाता है बच्चों क्या था? कुणिक था। अजात शत्रु का उपनाम बहुत से एग्जामों में पूछा गया था, कुणिक। एक बार आया था बच्चों, इसने अपने पिता को ना किसके कहने पर मारा? इसके पिता का नाम क्या था? बिंबी, बिंबिसार था। इसको ना देवदत्त के कहने पर मारा था। और देवदत्त है ना कहा जाता है महात्मा बुद्ध का चचेरा भाई होता था। महात्मा बुद्ध का चचेरा भाई कौन होता था? देवदत्त। और देवदत्त के कहने पर ना इसने अपने पिता की क्या कर दी थी बच्चों? सर्विस कर दी थी, यानी पिता को मार दिया था। किसके कहने पर बच्चों? देवदत्त को कहने पर इसने अपने पिता अजात शत्रु को मार दिया था। अब बच्चों यहां से भी क्वेश्चन आता है, इसका उपनाम पूछा जाता है, क्या था? कुणिक था। और ये बच्चों यहाँ से अजात शत्रु से बहुत ज्यादा बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसने ना किसको जीता था? क्योंकि इसके पिता के तो संबंध वैशाली के साथ अच्छे थे, वैशाली बज्जी या बज्जी आ सकता है, बज्जी के कैपिटल वैशाली होती थी, ठीक है। ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट पेपर में आता है बज्जी, ठीक है, क्योंकि इसने ना किसको जीता? वैशाली। मैंने कहा था ना इसके पिता ने तो वैशाली की चेलना से क्या कर ली थी? शादी कर ली थी। वैसे देखा जाए तो वैशाली इसके मामा का ही हुआ ना, लेकिन अगर है ना बच्चों, अगर ये अपने पिता को मारकर राजा बनेगा तो मामा से तो कनेक्शन कट गया ना, तो इसने ना वैशाली को कहते हैं किसकी सहायता से जीता? अपने मंत्री वसाकर की सहायता से जीता। ये क्वेश्चन ना सबसे ज्यादा पूछा जाता है। इसने वैशाली को किसकी सहायता से जीता? अपने मंत्री वसाकर की सहायता से जीता। और इसने कहते हैं बच्चों काशी को भी जीता। किसको जीता? काशी को जीता। किसने किसको जीता? काशी। और ये ना एक हथियार प्रयोग करता था, हाँ, ये पेपर में आया था बच्चों, वो कौन सा हथियार था? रथ मूसल और महाशिला कटक। रथ मूसल, रथ मूसल और महाशिला कटक, महाशिला कटक। ये बच्चों अजात शत्रु है ना दो हथियार प्रयोग करता था, ये याद कर लेना। अजात शत्रु है ना कितने हथियार प्रयोग करता था? दो, रथ मुसल और महाशिला कटक। और आधुनिक भारत का अगर अजात शत्रु आए किसे कहा जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बच्चों वैसे आ सकता है, आधुनिक भारत का आजाद शत्रु किसे कहा जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है। जैसे आयरन मैन सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन बच्चों आ सकता है। तो अजातशत्रु का उपनाम कुणिक होता था। और बच्चों कहते हैं ना, हम जैसी करनी करेंगे ना बच्चों उसका फल भी हमें वैसा ही भोगना होगा। इसका ही बेटा होता था बच्चों उदयन, और वो अपने बाप को मारकर क्या बना बच्चों, राजा बना। तो इसीलिए कहा जाता है कि आप अच्छे कर्म करोगे ना तो बच्चों अच्छा नतीजा आएगा, बुरे काम का ना हमेशा क्या होता है बच्चों, बुरा नतीजा होता है। और इसके टाइम में अजातशत्रु के टाइम में ना ये आ सकता है कि तीन सौ इंपॉर्टेंट है बच्चों। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि अजातशत्रु के टाइम में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व महात्मा बुद्ध को क्या हुआ था, महापरिनिर्माण की प्राप्ति हुई थी। महात्मा बुद्ध के मतलब हमें छोड़कर चले गए थे महात्मा बुद्ध चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इसके टाइम में क्या हुई थी बच्चों, पहली बौद्ध संगति का आयोजन किया गया। ये पेपर में आता है बच्चों, पहली बौद्ध संगति का आयोजन किसके टाइम में किया गया था, अजातशत्रु के टाइम में किया गया था। ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पेपर में आने वाला क्वेश्चन है। और बच्चों इसने वैशाली और काशी को जीता, ये क्वेश्चन तो आ ही गया है। अब बात आती है बच्चों ये सबसे इंपॉर्टेंट, और यहाँ से क्या क्वेश्चन बनेंगे इसके बाद है ना, इसका बेटा राजा बना जिसका नाम क्या होता था, उदयन। कई किताबें ना उदयन भी बोलती हैं बच्चों। इसके बाद इसका बेटा कौन राजा बना था बच्चों, उदयन राजा बना था। कौन राजा बना था, उदयन राजा बना था। इसके बाद इसका बेटा कौन सा राजा बना था बच्चों, उदयन राजा बना था। और उदयन कहते हैं बच्चों जैन धर्म को मानने वाला होता था। और उदयन ने ना बच्चों गंगा, गंडक और सोन नदी के मुहाने पर, गंगा, गंडक और सोन नदी के मुहाने पर ना एक शहर बसाया था जिसे क्या कहते हैं, पाटलिपुत्र कहा जाता है। और इसने पाटलिपुत्र को क्या बना लिया था, अपनी राजधानी बना दिया था। और पाटलिपुत्र को आधुनिक टाइम में क्या कहा जाता है, पटना। और ये क्वेश्चन आता है बच्चों, पाटलिपुत्र को पटना का नाम किसने दिया था, तो पाटलिपुत्र को पटना का नाम किसने दिया था बच्चों, शेरशाह सूरी ने पाटलिपुत्र को क्या नाम दिया था, पटना का नाम दिया था। तो इसने पाटलिपुत्र को क्या किया था बच्चों, बसाया था। उदयन से क्वेश्चन बहुत ज्यादा बार आते हैं कि पाटलिपुत्र किसने बसाया, उदयन ने बसाया। और ये भी पेपर में बच्चों आता है कि ये किस धर्म को मानने वाला था या किस धर्म का अनुयायी होता था, तो ये जैन धर्म का क्या होता था, अनुयायी होता था। कौन अनुयायी होता था जैन धर्म का, उदयन होता था। और ये किसको मारकर राजा बना था, अपने पिता आजाद शत्रु को मारकर क्या बना था बच्चों, राजा बना था। और बच्चों और क्या क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन क्या रहेगा कि ये पाटलिपुत्र है ना, ये तीनों ओर से नदियों से घिरा हुआ था, इसलिए मगध साम्राज्य शक्तिशाली था। और इसका बच्चों मगध साम्राज्य का अंतिम राजा है ना नागदशक बताया जाता है। मगध साम्राज्य का अंतिम राजा नहीं बच्चों, हर्यक वंश का अंतिम राजा है किसे कहा जाता है? नाग दशक को कहा जाता है। और नाग दशक को किसने मारा बच्चों? शिशु नाग ने मारकर किस वंश की स्थापना कर दी? शिशुनाग वंश की। यहाँ से बच्चों एक बार क्वेश्चन उठा था कि शिशुनाग वंश ने ना, ये शिशुनाग ने किसको राजधानी बनाया था? वैशाली को राजधानी बनाया था। अब कौन सा वंश पढ़ेंगे बच्चों? शिशुनाग वंश। यहाँ से क्वेश्चन आता है शिशु नाग वंश। वैसे तो सन नहीं पूछे जाते। चार सौ बारह ईसा पूर्व शिशुनाग वंश की स्थापना किसने की थी? शिशुनाग ने की थी। किसको मारकर की थी? हर्यक वंश के राजा नागदशक को मारकर शिशुनाग वंश की स्थापना की थी। और इसने ना राजधानी किसको बना दिया था? पाटलिपुत्र से दोबारा ये राजधानी किसको ले आया था बच्चों? वैशाली को ले आया था। यहाँ से भी बच्चों बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कहते हैं इसने वत्स और कौशल को जीता था। इसने वत्स और कौशल को जीता था। वत्स को भी जीता था और कौशल को भी जीता था। और कहते हैं इसने अवंती को भी मगध साम्राज्य में मिला लिया था। जैसे अवंती के राजा प्रद्योत को पांडु रोग हो गया था तो बिंदुसार ने तो अपना जीवक राजवेद वेदा था, तो हर्यक वंश के संबंध तो अवंती के साथ अच्छे होते थे, लेकिन शिशुनाग वंश ने अवंती को क्या मिला दिया था अपने में। और कहते हैं शिशुनाग है ना, ये हर्यक वंश का अमात्य या क्या होता था बच्चों, मंत्री हुआ करता था। बाद में क्या बन गया था? ये राजा बन गया था। एक बार यहाँ से भी क्वेश्चन आया था बच्चों, कहते हैं इसके बाद इसका बेटा राजा बना था जिसे काला शोक कहते हैं। इसके बाद इसका बेटा कौन राजा बना था बच्चों? काला काला शोक राजा बना था। और काला शोक को क्या कहा जाता है बच्चों? काकवर्ण कहा जाता है। कहते हैं इसका रंग क्या था? काला था, इसे काकवर्ण भी कहा जाता है। और इसके टाइम में बच्चों तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व मैंने कहा था बच्चों कि दूसरी क्या हुई थी? बौद्ध संगति हुई थी। किसके टाइम में हुई थी? काला शोक के टाइम में हुई थी। और कहाँ पर हुई थी बच्चों? वैशाली में हुई थी। तो इसके टाइम में दूसरी बौद्ध संगति से क्वेश्चन पक्का आता है बच्चों। और ये भी क्वेश्चन आता है बच्चों, इस वंश का ना अंतिम राजा कौन बताया जाता है? नंदीवर्धन बताया जाता है। इस वंश का अंतिम राजा कौन था? नंदीवर्धन। और नंदीवर्धन को किसने मार दिया था? महापद्मा नंद ने मारकर किस वंश की स्थापना की थी बच्चों? नंद वंश की स्थापना की थी। पहले का ये दौर चलता था बच्चों, शिशुनाग वंश से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, ज़्यादा ये इतना ही क्वेश्चन आता है शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? शिशुनाग था। इसने वैशाली को क्या बना लिया था? अपनी राजधानी बना लिया था। अवंती को इसने क्या किया था? जीत लिया था। कौशल को इसने जीत लिया था। और सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन यही आता है शिशुनाग से कि शिशुनाग है ना, ये हर्यक वंश का अमात्य या मंत्री होता था और इसका बेटा होता था काला शोक या काकवर्ण। उसके टाइम में दूसरी बौद्ध संगति वैशाली में आयोजित की गई थी। और सबसे ज़्यादा बार यहाँ से क्वेश्चन यही आता है कि दूसरी बौद्ध संगति से ही पूछा जाता है। फिर इस वंश का अंतिम राजा आता है नंदीवर्धन। अब बच्चों कौन सा वंश है? नंद वंश। कौन सा वंश रहेगा?
नन्द वंश इंपॉर्टेंट है बच्चों, नन्द वंश। नन्द वंश का जो संस्थापक था ना वो महापद्मानंद होता था। नन्द वंश का संस्थापक कौन होता था बच्चों? महापद्मानंद को नन्द वंश का क्या कहा जाता है? संस्थापक कहा जाता है। और कहते हैं बच्चों वैसे तो ना नन्द वंश में ना कितने राजा हुए थे, दस राजा हुए थे, लेकिन हमें बच्चों केवल है ना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पहला और दसवां इंपॉर्टेंट है। तो नन्द वंश का संस्थापक क्या था? महापद्मानंद। और बच्चों ये भारतीय इतिहास का ना पहला शूद्र राजा होता था। जैसे ब्राह्मण क्षत्रिय वैसे शूद्र। पहले ना ब्राह्मणों का बोलबाला होता था, फिर क्षत्रियों का। पहले ना क्षत्रिय क्या करते थे, वो शूद्रों को सताया करते थे, और ये पहला शूद्र था जो राजा बना, और इसने शूद्र से राजा बनते हुए ही ना सभी क्षत्रियों को मार दिया, इसीलिए इसे सर्व सर्व सत्रा या सर्वसत्रा हत्यारा भी कहा जाता है, डिस्ट्रॉयर ऑफ क्षत्रिय। यानी क्या है बच्चों, ये क्षत्रियों का क्या माना जाता है, इसको हत्यारा माना जाता है, इसको ना क्षत्रियों को मारने वाला भी कहा जाता है। और कई किताबें हैं ना इसको बच्चों दूसरा दूसरा परशुराम बोलती है, दूसरा परशुराम। अब जो बच्चों जो परशुराम महाराज थे, भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं भगवान परशुराम जी। तो परशुराम जी कहते हैं इन्होंने ना 21 बार क्षत्रियों को मारा था। परशुराम जी ने ना 21 बार क्षत्रियों को मारा था। तो ये बच्चों शूद्र था ना, तो क्षत्रिय पहले शूद्रों को मारते थे, तो इसने ना क्षत्रियों का विनाश किया, इसीलिए इसे सर्व क्षत्रिय हत्यारा या क्षत्रियों का विनाशक भी कहा जाता है। और बच्चों इसे ना कुछ ग्रंथ है ना उग्रसेन कहते हैं, इसका नाम क्या बताते हैं, उग्रसेन। लेकिन ना ये पहला राजा था भारतीय इतिहास का, कहते हैं ये भारतीय इतिहास का पहला राजा था बच्चों जिसने एक राट की उपाधि धारण की थी। ये क्वेश्चन आता है, ऐसा भारतीय इतिहास का कौन सा राजा था जिसे एक राट की, जिसने एक राट की उपाधि धारण की थी, तो वो कौन सा था बच्चों, महापद्मानंद होता था। और यहाँ से क्या बच्चों मैं कमेंट बार बार पूछे जाते हैं कि बच्चे एंशिएंट इंडिया सर बीच में मत छोड़ देना। बच्चों एंशिएंट भी पूरी करवाऊंगा, मिडवल भी पूरी करवाऊंगा और मॉडर्न इंडिया भी पूरी करवाऊंगा। और बच्चे कह रहे हैं कि सर जल्दी सिलेबस, तो बच्चों मैंने जल्दी सिलेबस के लिए तो आपको बोल दिया है कि ancient India, medieval India, modern India complete बच्चों, पॉलिटिकल साइंस इको भी कंप्लीट होने वाली है, एक आधा लेक्चर रहता है, ज्योग्राफी शुरू कर दूंगा और कंप्लीट लेटेस्ट पैटर्न पर हरियाणा जी के धुरीना पर बच्चों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साढ़े तीन सौ का कोर्स है, वहां पर आपको ना डेली है ना दस बारह वीडियो आप देखोगे ना एक महीने में ना कंप्लीट आप जीके वहां से कर सकते हो। और यही जो सहायता प्राप्त राशि हम है ना आगे बच्चों सहायता कोविड नाइन्टीन में ज़रूरतमंदों के लिए भेजते हैं। तो ये याद कर लेना, ये ये भारतीय इतिहास का पहला राजा था बच्चों जिसने किसकी उपाधि धारण की थी, एक राट की उपाधि धारण करने वाला क्या था, ये पहला राजा था। और बच्चों यहाँ से क्वेश्चन ये पूछा गया था कि इसे दूसरा परशुराम क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने भी क्षत्रियों का क्या किया था? नाश किया था। और कहते हैं बच्चों इसने कलिंग को जीता था। और इसने किसको जीता था? कलिंग को, कलिंग को जीता था। कलिंग को सम्राट अशोक ने भी जीता था और इसने जीता था। और कलिंग में एक मूर्ति थी जीत सेन की मूर्ति, और उसको ना ये कहाँ ले आया था बच्चों? मगध साम्राज्य में ले आया था। कलिंग वर्तमान में उड़ीसा का जो एरिया है, तो मगध जो बिहार वाले एरिया में ना ये जीत सेन, ये एक जैन मूर्ति थी। तो ये जैन मूर्ति थी ना, तो इससे हम कह सकते हैं ना ये किस धर्म को मानने वाला था बच्चों? जैन धर्म को मानने वाला था। और बच्चों इसने इसकी कलिंग विजय का वर्णन किस में मिलता है? एक कलिंग का राजा होता था बच्चों खारवेल। खारवेल का एक अभिलेख है हाथी गुफा अभिलेख। हाथी गुफा अभिलेख इसकी जानकारी देता है कि ये है ना इसने कलिंग को जीता था। तो सम्राट अशोक से पहले कलिंग को किसने जीता था? महापद्मानंद ने कलिंग को जीता था। बड़ा ही शक्तिशाली राजा होता था। क्षत्रियों का क्या होता था? क्षत्रियों को मारने वाला या क्षत्रियों का क्या कहा जाता है? विनाशक कहा जाता है। और बच्चों अगर इसने कलिंग को क्यों जीता? क्योंकि है ना चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम में चाणक्य होता था, उसकी पुस्तक अर्थशास्त्र जब आप पढ़ोगे ना तो उसमें साफ साफ लिखा होता था कि कलिंग में ना हाथी बहुत ज्यादा होते थे और व्यापार अच्छा होता था। तो व्यापार और इसकी भी हो सकता है इसने ऐसा सुना और इसने उस पर आक्रमण कर दिया। तो सम्राट अशोक से पहले कलिंग को किसने जीता था? महापद्मानंद। और बच्चों इसी वंश का जो अंतिम राजा था धनानंद। बच्चों जिसे आप घनानंद भी पढ़ते हो, इस वंश का अंतिम राजा कौन था? अंतिम, अंतिम राजा कौन होता था बच्चों? धनानंद इस वंश का क्या होता था? अंतिम राजा होता था। और ये राजा है ना बच्चों कैसा था? घमंडी राजा था। हाँ इतना तो जरूर है बच्चों ये क्या था? शक्तिशाली राजा था। शक्तिशाली राजा था ना, तभी तो बच्चों ये क्वेश्चन आता है कि सिकंदर किसका समकालीन था? तो यहाँ सिकंदर का समकालीन कौन था? तो घनानंद है ना बच्चों। सिकंदर का क्या होता था? समकालीन होता था। और इसके टाइम में सिकंदर ने 326 में ना हाइडे स्पीच का हाइडे स्पीच का युद्ध लड़ा था और इसको ना पंजाब के पेरू राजा के साथ या पोरस राजा को इसने हरा दिया था। और बच्चों इसकी सेना है ना, एक तो नदी को पार करने से इनकार कर देती है और दूसरा इसको लगा कि घनानंद है ना, ये धनानंद बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है, तो इसके डर से ना सिकंदर भारत पर आक्रमण नहीं कर पाया। एक अपने गुरु अरस्तु को ये वहीं पर छोड़ आया था मकदूनिया। वो सिकंदर के बारे में कल पढ़ेंगे ना, भारत पर विदेशी आक्रमण, तब मैं बच्चों सिकंदर के बारे में आपको पूरी स्टोरी बताऊंगा। तो धनानंद कैसा राजा था? घमंडी राजा था। इसके दरबार में बच्चों एक चाणक्य रहता था।
और चाणक्य है ना कहते हैं कि इसने एक सभा का आयोजन किया और सभा में इसने कहा, विद्वानों की सभा बुलाई और उस सभा में सिंहासन लगा था ना, तो चाणक्य वहां पर आकर बैठ गया। तो इसने कहा कि तू तो इंटेलिजेंट ही नहीं है। तो चाणक्य की ना अपमान करके ना इसने वहां से निकाल दिया। और बच्चों जब है ना अपमान होता है ना तो दो ही रास्ते बचते हैं, या तो सुसाइड कर लो या फिर बदला ले लो। चाणक्य बच्चों इतना तेज दिमाग था, उसने ना सुसाइड करना सही नहीं समझा और उसने ना लड़ना सही समझा और उसने चंद्रगुप्त मौर्य को शिक्षा दी और चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से ना धनानंद को उसने हरा दिया। तो यही बच्चों वो कूटनीति थी और यही से चाणक्य का क्या होता है, जन्म होता है। तो धनानंद है ना ये कैसा होता था, घमंडी राजा होता था। ये क्वेश्चन बच्चों सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया उस टाइम है ना किसका शासन था, धनानंद का। वैसे सिकंदर के पिता का नाम पूछ लिया जाता है बच्चों, सिकंदर के पिता का नाम क्या था, फिलिप था। और सिकंदर के गुरु का नाम पूछा जाता है तो सिकंदर के गुरु का नाम अरस्तु था, जिसे आप इंग्लिश में बच्चों अरिस्टोटल के नाम से जानते हैं। अरिस्टोटल ये क्या है बच्चों, अरस्तु है। और ये अरस्तु, ये सिकंदर, ये पूछा जाता है बच्चों कहाँ का शासक था, मकदूनिया का शासक था। सिकंदर कहाँ का शासक था बच्चों, मकदूनिया का शासक था। और सिकंदर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी बच्चों, बेबीलोन में हुई थी तीन सौ तेईस ईसा पूर्व सिकंदर की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। एक अल्प आयु में ना सिकंदर की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो बच्चों ऐसा शासक था जो पूरे विश्व को जीतने निकला था, लेकिन वो भी धनानंद और वो नदी को क्रॉस करने के डर से भारत छोड़कर चला गया था। तो बच्चों ऐसी ऐसी चीजें भारत में थी जो भारत मगध साम्राज्य को क्या बनाती थी, शक्तिशाली बनाती थी। तो बच्चों इसका नाम, इस धनानंद को मार करना चंद्रगुप्त मौर्य राजा बनेगा, वहां से मौर्य साम्राज्य शुरू होगा। लेकिन मौर्य साम्राज्य शुरू करने से पहले ना मैं भारत पर आपको विदेशी ईरानी या यूरानी यूनानी क्या पढ़ाऊंगा, आक्रमण पढ़ाऊंगा। वो आक्रमण बच्चों आप पढ़ लोगे ना तब आप में एक समझ विकसित हो जाएगी, आप मौर्य साम्राज्य आसानी से याद कर सकते हो। ये भी आता है बच्चों, इसको ना अगरमीज यूनानी है ना, धनानंद को क्या कहते थे, अगरमीज कहते थे। अगरमीज, अगरमीज इसे कौन कहते थे, यूनानी है ना, इसको किस नाम से जानते थे, अगरमीज के नाम से जानते थे। वो सारी चीजें बच्चों आपको मैं करवा दूंगा। तो आज हमने ना बच्चों तीन वंश पढ़ लिए हैं। आज एक तो हर्यक वंश जिसका संस्थापक बिंबिसार था और उसने ना उसका जो राजवेद जीवक था, एक तो अवंती के राजा प्रद्योत को पांडुरोग में सहायता की, एक महात्मा बुद्ध की सहायता की, यानी बौद्ध धर्म को मानने वाला था। पंजाब की राजकुमारी शेपा से शादी कर ली, कौशल नरेश की वहाँ महाकौशला से शादी कर ली और वैशाली की चेलना से शादी कर ली। यानी बच्चों ये ना फीलिंग वाला राजा था बिंबिसार, यानी शादी से अगर मामला संभलता है तो युद्ध की जरूरत ही नहीं थी। तो ऐसा राजा होता था बिंबिसार। फिर उसके बाद इसका बेटा राजा बना जिसका नाम होता था बच्चों, यहाँ बिंबिसार की राजधानी राजगृह थी। इसका बेटा राजा बना अजातशत्रु, उसका उपनाम कुणिक था। देवदत्त के कहने पर अपने पिता को उसने निपटा दिया था और इसीलिए इसको पितृ हत्यारा वंश भी कहा जाता है। रथ मूसल नामक हथियार का अजातशत्रु प्रयोग करता था। उसने वैशाली को भी जीता, अपने मंत्री वशाकर की सहायता से जीता। अजातशत्रु के टाइम में महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण या जैसे जैन धर्म के महावीर स्वामी को भी मोक्ष या मृत्यु की प्राप्ति अजातशत्रु के टाइम में हुई थी। तो यहाँ से भी बच्चों क्वेश्चन आए, अजातशत्रु अगर आए किसका समकालीन था? बिंबिसार का। मृत्यु किसके टाइम में हुई? अजातशत्रु। और इसका बेटा होता था उदयन, जिसने गंगा और सोन और गंडक नदी के मुहाने पर पाटलिपुत्र की स्थापना की और पाटलिपुत्र को आज पटना कहा जाता है, शेरशाह सूरी ने कहा था। और फिर इस वंश का अंतिम राजा नागदशक था, उसकी हत्या करके शिशुनाग राजा बना। शिशुनाग ने ना वैशाली को अपनी राजधानी बना लिया था और कौशल को भी उसने जीता था, अवंती को भी उसने जीता था। और शिशुनाग के बाद उसका बेटा कालाशोक राजा बना जिसका नाम काकवर्ण होता था। उसके टाइम में दूसरी बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था। फिर इस वंश का राजा नंदी, अंतिम राजा नंदीवर्धन होता था और बाद में इस नंदीवर्धन को मारकर महापद्मानंद राजा बना। और नंद वंश में दस राजाओं का वर्णन मिलता है, लेकिन हमें पहला और दसवां पढ़ना है। तो महापद्मानंद है ना, इसे एक राठ की उपाधि धारण करने वाला पहला राजा था, पहला शूद्र राजा था भारतीय इतिहास का, क्षत्रियों का विनाश करने वाला भी इसको कहा जाता है। और बच्चों महापद्मानंद ने ना कलिंग को जीता था और कलिंग में एक जैन मूर्ति थी, जीत सेन की ये मूर्ति है ना मगध में ले आया था। तो कलिंग को जीतने वाला यानी सम्राट अशोक से पहले भी कलिंग को किसने जीता था? तो सम्राट अशोक से पहले बच्चों कलिंग को ना महापद्मानंद ने जीता था। काफी शक्तिशाली क्या होता था बच्चों, राजा होता था। और इसके बाद बच्चों आप धनानंद के बारे में पढ़ेंगे तो धनानंद के बारे में मैंने बताया एक घमंडी राजा था, चाणक्य का ना अपमान करके ना अपने दरबार से उसने निकाल लिया। तो बच्चों इस प्रकार से आप है ना एंशिएंट इंडिया को कवर करोगे ना, इतनी गारंटी है बच्चों। आप साथ साथ ना नोट्स बनाते चलना। एंशिएंट इंडिया से कोई क्वेश्चन है ये बिल्कुल ना एनसीईआरटी बेस्ड है, सिलेबस मैं आपको करवा रहा हूँ, कंप्लीट है ना ये आपको मैं पूरा का पूरा बच्चों सिलेबस है करवा दूंगा। एंशिएंट इंडिया में आपको ना एक परसेंट भी बच्चों दिक्कत आने वाली नहीं है। कोई भी क्वेश्चन आ गया ना एंशिएंट इंडिया का, आप कोई भी बड़े से बड़ा बच्चों एग्जाम, किसी भी स्टेट का exam, S S C, C, C G L, U P S C, H S S C, कोई मर्जी है ना, किसी भी स्टेट का एग्जाम दे देना बच्चों, यहाँ से कोई क्वेश्चन आया ना वो आपका गलत नहीं होगा। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ ना तो आप प्रैक्टिस सेट बच्चों लगाकर घर पर देख लेना, आपके मोस्टली ऑब्जेक्टिव है ना बच्चों आपको क्या मिलेंगे, बिल्कुल सही मिलेंगे। और ये हमारे एक मुहिम शुरू की थी बच्चों, ये मुहिम आपको कैसी लग रही है? और बच्चों मतलब वीडियो को ना आप एक ही रिक्वेस्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों शेयर कर दिया करो, क्योंकि जितने हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शिक्षा को हम पहुंचा सकें। तो आज के लिए बच्चों इतना ही रहेगा। हाँ, एक बात और है, वो हमारे हैंड रिटन नोट्स है, दुरीना का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो चाहिए ना तो वो ओपन है साइट, वो आप मंगवा सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है, कल आपसे फिर रूबरू होंगे। अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।